हाँ बच्चों, ये भक्तिन पाठ का दूसरा वीडियो है। पहले वीडियो में आपने पढ़ा कि भक्तिन लेखिका की सेविका थी। बचपन से ही उसने बहुत कष्ट झेले थे। उसकी शादी छोटी सी उम्र में हो गई। शादी के बाद भी उसे सुख नहीं मिला। उसकी तीन कन्याएँ हुई। उस समय कन्याओं का होना अच्छा नहीं समझा जाता था, जिस कारण उसका ससुराल में बहुत अपमान होता था। आगे का पाठ पढ़ते हैं। इस दंड विधान के भीतर कोई ऐसी धारा नहीं थी जिसके अनुसार खोटे सिक्कों की टकसाल जैसी पत्नी से पति को विरक्त किया जा सकता। सारी चुगली चबाई की परिणति उसके पति प्रेम को बढ़ाकर ही होती थी। जिठानियाँ बात बात पर धमाधम पीटी कूटी जाती, पर उसके पति ने उसे कभी उंगली भी नहीं छुआई। कहने का अर्थ ये है कि उसके पति को उसके खिलाफ भड़काया जाता था, उकसाया जाता था, लेकिन उसका पति उसे बहुत मानता था। यहाँ पे एक तत्कालीन समाज की बुराई सामने आई है, जब बेटियों को खोटा सिक्का समझा जाता था। और आगे है कि वह बड़े बाप की बड़ी बात वाली बेटी को पहचानता था। इसके अतिरिक्त परिश्रमी, तेजस्विनी और पति के प्रति रोम रोम से सच्ची पत्नी को वह चाहता भी बहुत रहा होगा, क्योंकि उसके प्रेम के बल पर ही पत्नी ने अलगौझा करके सबको अंगूठा दिखा दिया। काम वही करती थी, इसलिए गाय, भैंस, खेत खलिहान, अमराई के पेड़ आदि के संबंध में उसी का ज्ञान बहुत बढ़ा चढ़ा था। उसने छांट छांट कर ऊपर से असंतोष की मुद्रा के साथ और भीतर से पुलकित होते हुए जो कुछ लिया वह सबसे अच्छा भी रहा। साथ ही परिश्रमी दंपति के निरंतर प्रयास से उसका सोना बन जाना भी स्वाभाविक हो गया। पति के प्रेम के दम पर ही भक्तिन ने अब बाकियों से घर परिवार वालों से अलग गृहस्थी बसाई, अलगौझा कर लिया, बंटवारा कर लिया। उसे जो कुछ भी बंटवारे में मिला उसी को लेकर के उसने निरंतर प्रयास से दोनों दंपति मिल कर के अपनी इस गृहस्थी को संपन्न और समृद्ध बनाने में लग गए। चूँकि सारा घर का काम भक्तिन ही करती थी, इसलिए उसे घर के काम का अच्छा ज्ञान था। आगे है, धूमधाम से बड़ी लड़की का विवाह करने के उपरांत पति ने घरौंदे से खेलती हुई दो कन्याओं और कच्ची गृहस्थी का भार उनतीस वर्ष की पत्नी पर छोड़कर संसार से विदा ली। जब वह मरा तब उसकी अवस्था छत्तीस वर्ष से कुछ ही अधिक रही होगी, पर पत्नी आज उसे बुढ़ऊ कहकर स्मरण करती है। भक्तिन सोचती है कि जब वह बूढ़ी हो गई तब क्या परमात्मा के यहाँ वे भी न बुढ़ा गए होंगे, अतः उन्हें बुढ़ऊ न कहना उनका घोर अपमान है। भक्तिन का दुर्भाग्य आगे है कि उसका पति केवल एक बेटी का शादी कर पाया था, उसके बाद उसकी मृत्यु हो गई। उसकी मृत्यु हुई वह युवा था, लेकिन भक्तिन आज भी उसे बूढ़े भी ही कहती है। हाँ तो भक्तिन के हरे भरे खेत, मोटी ताज़ी गाय भैंस और फलों से लदे पेड़ देखकर जेठ जिठौतों जिठौतों यानी जेठ के बच्चों के मुँह में पानी भर आना स्वा, ही स्वाभाविक था। इन सब की प्राप्ति तो तभी संभव थी जब भयो दूसरा घर कर लेती, दूसरा घर यानी दूसरी शादी। पर जन्म से खोटी भक्तिन इनके चकमे में नहीं आई ही नहीं। उसने क्रोध से पाँव पटक पटक कर आँगन को कंपायमान करते हुए कहा, हम कुकुरी बिलारी ना होए, हमार मन पुसाई तो हम दूसरा के जाब, ना ही तो तुम्हार पचे पचे यानी लोगों की छाती पे हो रहा भूजब और राज करब, समझे रहो। यहाँ पर जब भक्तिन की पति की मृत्यु हो जाती है तो उसके जेठ जेठौतों के मुँह के मन में लालच आ जाता है, वो किसी तरह उसकी संपत्ति हड़प लेना चाहते हैं, इसलिए चाहते थे कि भक्तिन दूसरी शादी कर ले, लेकिन भक्तिन ने स्पष्ट रूप से इनकार कर दिया। उसने ससुर, अजिया ससुर और जाने कई पीढ़ियों के ससुर गणों की उपार्जित जगह ज़मीन में से सुई की नोक बराबर भी देने की उदारता नहीं दिखाई। इसके अतिरिक्त गुरु से कान फुकवा कान फुकवा यानी गुरु मंत्र लेकर कंठी बाँध और पति के नाम पर घी से चिकने केशों को समर्पित कर अपने कभी न टलने की घोषणा कर दी। भविष्य में भी संपत्ति सुरक्षित रखने के लिए उसने छोटी लड़कियों के साथ हाथ पीले कर उन्हें ससुराल पहुँचाया और पति के चुने हुए बड़े दामाद को घर जमाई बनाकर रखा। इस प्रकार उसके जीवन का तीसरा परिच्छेद आरंभ हुआ। भक्तिन के जीवन में कई मोड़ आए थे। उन्हीं मोड़ों को कवि ने लेखिका ने परिच्छेद करके संबोधित किया है। भक्तिन दोनों, बाकी दोनों छोटी बच्चियों की भी शादी कर देती है और फिर बड़े दामाद को अपने यहाँ, अपने पास रख लेती है। यहाँ पर समाज की एक बुराई, तत्कालीन समाज की एक बुराई और सामने आती है, जब पति की मृत्यु के बाद पत्नियाँ अपने सारे श्रृंगार त्याग देती थीं, कुछ स्वेच्छा से करती थी तो कुछ लोगों को करना पड़ता था। आगे है कि भक्तिन का दुर्भाग्य भी उससे कम हठी नहीं था। इसी से किशोरी से युवती होते ही बड़ी लड़की भी विधवा हो गई। भयों से पार न पा सकने वाले जेठों और काकी को परास्त करने के लिए कटिबद्ध जिठौतों ने आशा की एक किरण देख पाई। विधवा बहन के गठबंधन के लिए बड़ा जिठौत अपने तीतर लड़ाने वाले, यानी जो कुछ काम धाम न करता हो, साले को बुला लाया, क्योंकि उसका हो जाने पर सब कुछ उन्हीं के अधिकार में रहता। भक्तिन के की लड़की भी माँ से कम समझदार नहीं थी, इसी से उसने वर को नापसंद कर दिया। अब भक्तिन की बड़ी बेटी की भी विधवा हो जाती है तो उनके जेठ जेठौत जो थे वे फिर लालच में संपत्ति के लालच में चाहते थे कि अपने एक रिश्तेदार से उसकी शादी कराना चाहते थे ताकि उनकी सारी संपत्ति भक्तिन की उन लोगों के हाथ में आ जाए। लेकिन भक्तिन की बेटी भी समझदार थी, उसने स्पष्ट रूप से इनकार कर दिया।
बाहर के बहनोई का आना चचेरे भाइयों के लिए सुविधाजनक नहीं था, अतः यह प्रस्ताव जहाँ का तहाँ रह गया। तब वे दोनों माँ बेटी खूब मन लगाकर अपनी संपत्ति की देखभाल करने लगी और मान न मान मैं तेरा मेहमान की कहावत चरितार्थ करने वाले वर के समर्थक उसे किसी न किसी प्रकार पति की पदवी पर अभिषिक्त करने का उपाय सोचने लगी। होता क्या है कि उसके जेठ जेठावत जो है वो पीछे नहीं हा, हार मानने वाले नहीं थे। वो कोई न कोई षड्यंत्र रचने के चक्कर में पड़ गए कि किसी तरह उसकी शादी अपने रिश्तेदार से करा दें। और इसके लिए उन लोगों ने एक ऐसा षड्यंत्र रचा जिसमें जिसके आगे भक्तिन और उसकी बेटी दोनों मजबूर हो जाती हैं। एक दिन माँ की अनुपस्थिति में वर महाशय ने बेटी को की कोठरी में घुसकर भीतर से द्वार बंद कर लिया और उसके समर्थक गाँव वालों को बुलाने लगे। युवती ने जब इस डकैत वर की मरम्मत कर कुंडी खोली, तब पंच बेचारे समस्या में पड़ गए। तीतरबाज युवक कहता था, वह निमंत्रण पाकर भीतर गया, यानी युवती को बुलाने पर ही वह गया। वह ज़बरदस्ती उसके कमरे में घुस गया और जब पंच वहाँ पे जुटे तो कहने लगा कि नहीं, इसने मुझे बुलाया था। और युवती उसके मुख पर अपनी पाँचों उंगलियों के उभार में इस निमंत्रण के अक्षर पढ़ने का अनुरोध करती थी। अंत में दूध का दूध, पानी का पानी करने के लिए पंचायत बैठी और सबने सिर हिला हिलाकर इस समस्या का मूल कारण कलयुग को स्वीकार किया। अपीलहीन फैसला हुआ कि चाहे उन दोनों में से एक सच्चा हो, चाहे दोनों झूठे, पर जब वे कोठरी से निकले तब उनका पति पत्नी के रूप में रहना ही कलयुग के दोष का परिमार्जन करता है। यहाँ पर एक तर्कहीन और अंधा फैसला पंचायत सुनाती है कि दोनों को जो है शादी पति पत्नी के रूप में रहने के लिए मजबूर करती थी, कर, कर देता है, पंचायत कर देती है। अपमानित बालिका ने होंठ काट कर लहू निकाल लिया और माँ ने आग्नेय नेत्रों से गले पड़े दामाद को देखा। न चाहते हुए भी दोनों माँ बेटी को पंचायत का फैसला मानना पड़ा। संबंध कुछ सुखकर नहीं हुआ क्योंकि दामाद अब निश्चिंत होकर तीतर लड़ाता था और बेटी विवश क्रोध से जलती रहती थी। इतने यत्न से संभाले हुए गाय, ढोर, खेती बाड़ी, ढोर यानी पशु, जब पारिवारिक द्वेष में ऐसे झुलस गए कि लगान अदा करना भी भारी हो गया, तब सुख से कौन रहने की कौन कहे। अंत में एक बार लगान न पहुँचने पर जमींदार ने भक्तिन को बुलाकर दिन भर कड़ी धूप में खड़ा रखा। यह अपमान तो उसकी कर्मठता में बड़े सबसे बड़ा कलंक बन गया। अतः दूसरे ही दिन भक्तिन कमाई के विचार से शहर आ पहुँची। दोनों के अवांछित पति के साथ रहने का नतीजा ये हुआ कि वह भक्तिन का दामाद अब निश्चिंत होकर सारे पैसे और संपत्ति की बर्बादी करने लगा। और नतीजा ये हुआ कि सारा उसकी कठिनता से बनाई गई, परिश्रम से बनाई गई सारी संपत्ति बर्बाद हो गई। और एक समय ऐसा आया कि जब उसके पास लगान देने तक को पैसा नहीं रहा, जिसके कारण जमींदार ने लगान न देने के कारण भक्तिन को दिन भर बुला करके सजा के रूप में कड़ी धूप में खड़ा रखा। इससे वो बहुत आहत हुई, अपमानित हुई और दूसरे ही दिन उसने गाँव छोड़ दिया और उस कमाई के लिए शहर आ पहुँची। अब ये आती है लेखिका के पास।
जब वो लेखिका के पास पहुँचती है तो वो देखने में कैसी लग रही थी, उसी को लेखिका ने यहाँ पर आगे लिखा हुआ घुटी हुई चाँद, यानी उसने सिर सिर मुंडा दिए थे, को मोटी मैली धोती से ढांके और मानो सब प्रकार की आहट सुनने के लिए कान कपड़े से बाहर निकाले हुए भक्तिन जब मेरे यहाँ सेवक धर्म में दीक्षित हुई, तब उसके जीवन के चौथे और संभवतः अंतिम परिच्छेद का जो अर्थ यानी शुरुआत हुआ, उसकी इति अभी दूर है। भक्तिन की वेशभूषा में गृहस्थ और बैरागी का सम्मिश्रण देखकर मैंने शंका से प्रश्न किया, क्या तुम खाना बनाना जानती हो? उत्तर में उसने ऊपर से होठ सिकोड़ और नीचे के अधर को कुछ बढ़ाकर आश्वासन की मुद्रा से कहा, ये कौन बड़ी बात आए? रोटी बनाए जानित है, दाल रांध लेत है, साग भाजी छौंक सकित है और बाकी का रहा। भक्तिन को देख करके, देखकर कोई शंका हुई कि पता नहीं इसको खाना बनाना आता होगा कि नहीं। उन्होंने जब पूछा तो वो बड़ी निश्चिंतता से, बड़ी कॉन्फिडेंस से कहती है कि खाना बनाना कौन बड़ी बात है। दूसरे दिन तड़के ही सिर पर कई लोटे औंधा कर नहा कर उसने मेरी धुली धोती जल के छींटों से पवित्र कर पहनी और पूर्व के अंधकार और मेरी दीवार से फूटते हुए सूर्य और पीपल का दो लोटे से जल से अभिनंदन किया, यानी नहाने के बाद पूजन किया। जो दो मिनट नाक दबाकर जप करने के उपरांत जब वह कोयले की मोटी रेखा से अपने साम्राज्य की सीमा निश्चित कर चौके में प्रतिष्ठित हुई, तब मैंने समझ लिया कि इस सेवक का साथ टेढ़ी खीर है। अपने भोजन के संबंध में नितांत वीतरात वीतराग होने पर भी मैं पाक विद्या के लिए परिवार में प्रख्यात हूँ और कोई भी पाक कुशल दूसरे के काम में नुक्ताचीनी किए बिना नहीं रह सकता। पर जब छूत पाक पर प्राण देने वाले व्यक्तियों का बात बात पर भूखा मरना मर, मरना स्मरण हो आया, तब भक्तिन की शंखाकुल दृष्टि में छिपे हुए निषेध का अनुभव किया। तब कोयले की रेखा मेरे लिए लक्ष्मण के धनुष से खींची हुई रेखा के समान दुर्लंघ्य हो गई। हो उठी। निरुपाय अपने कमरे में बिछौने में पड़कर नाक के ऊपर खुली हुई पुस्तक स्थापित करके मैं चौके में पीढ़े पर आसीन अनाधिकारी को भूलने का प्रयास करने लगी। भक्तिन जब किचन रसोई में जाती है तो एक कोयले से एक मोटी रेखा खींच देती है। वह पवित्रता छुआछूत का बहुत ध्यान रखती थी। उसके ऐसी हरकत देख करके लेखिका को लगा कि इसके साथ रहना आसान नहीं है। भोजन के विषय में इनको भी अच्छा अच्छी जानकारी थी, पाक की विद्या के लिए भी प्रख्यात थी और कोई ऐसा व्यक्ति जिसको भोजन के बनाने की अच्छी जानकारी हो, वह किसी काम में ज़रूर हस्तक्षेप करेगा। लेकिन जब उन्हें यह याद आया, उनके जीवन में कुछ ऐसे उन्होंने देखे थे लोगों को जो कि छुआछूत होने पर, रसोई या पवित्र होने पर खाना नहीं खाते थे, उन्हें लगा कि कहीं भक्तिन भी ऐसा ना करे। इस कारण उन्होंने भक्तिन के काम में हस्तक्षेप करना सही नहीं समझा और वे अपने कमरे में आ कर के पुस्तक लेकर के पढ़ने लगी। भोजन के समय जब मैंने अपनी निश्चित सीमा के निर्दिष्ट स्थान, भीतर निर्दिष्ट स्थान ग्रहण किया, कर लिया, तब भक्ति ने प्रसन्नता से लबालब दृष्टि और आत्मसंतुष्टि से आप्लावित मुस्कुराहट के साथ मेरी फूल की थाली में एक अंगुल मोटी और गहरी चाल, काली चित्तीदार चार रोटियाँ रखकर उसे टेढ़ी कर दा, गाढ़ी दाल परोस दी। पर जब उसके उत्साह पर तुषारापात करते हुए मैंने रुआंसे भाव से कहा, यह क्या बनाया है? तब वह हतबुद्धि हो रही। जब जहाँ उन्हें खाने के लिए बैठना था, लेखिका बैठ गई, तब वो बहुत खुशी खुशी ला करके उन्हें उनके सामने खाना परोस देती है और खाने में सिर्फ दाल और चार मोटी मोटी रोटियाँ थीं। लेखिका ने कभी ऐसा खाना नहीं खाया था। उन्होंने कहा, यह क्या बनाया है? क्योंकि वह खुश थी, लेखिका खुश होंगी, ये अपने मन में यही सोच रही थी, लेकिन लेखिका के ऐसे कह देने पर वह शॉक्ड हो गई। रोटियाँ अच्छी सेकने, अब अपने खाने को तर्क सहित समझाने की कोशिश कर रही कि उसने जो बनाया वो सही है। क्योंकि वह अपनी ही बात बनवाती थी। ये विशेषता थी भक्तिन की कि दूसरों को भी अपनी बात मानने के लिए मजबूर करती थी, अपनी ही बात को सही सिद्ध करने की पूरी कोशिश करती थी। रोटियाँ अच्छी सेकने के प्रयास में कुछ अधिक खरी हो गई हैं, पर अच्छी हैं। तरकारियाँ थीं, पर जब दाल बनी है तब उनका क्या काम, शाम को दाल न बनाकर तरकारी बना दी जाएगी। दूध घी मुझे अच्छा नहीं लगता, नहीं तो सब ठीक हो जाता। अब न हो तो अमचूर और लाल मिर्च की चटनी पीस लावें। उससे भी काम न चले तो वह गाँव से लाई हुई गठरी में से थोड़ा सा गुड़ दे देगी। और शहर के लोग क्या कलाबत्तू खाते हैं? फिर वह कुछ अनाड़ी या फूहड़ नहीं, उसके ससुर, पितिया ससुर, अजिया सास आदि ने उसकी पाक कुशलता के लिए न जाने कितने मौखिक प्रमाण पत्र दे डाले। उन्होंने उसने बताया कि उसके ससुराल में उसके खाने की बहुत लोग तारीफ़ करते थे। अगर आप कहिए कि जो है तो चटनी दे दें, गुड़ दे दें, और शहर के लोग क्या बहुत अच्छा खाना खाते हैं, मैं कोई अनाड़ी तो हूँ नहीं। आगे क्या होता है, भक्तिन की सारगर्भित लेक्चर का प्रभाव यह हुआ कि मैं मीठे से विरक्त के कारण बिना गुड़ के और घी के अरुच के कारण सूखी दाल से एक मोटी रोटी खाकर बहुत ठाठ से यूनिवर्सिटी पहुँची और न्याय सूत्र पढ़ते पढ़ते शहर और देहात के जीवन के इस अंतर पर विचार करती रही। यहाँ पर लेखिका कहती हैं ना, गुड़ और घी उन्हें पसंद नहीं था, जिस कारण वो सूखी रोटी से दाल से एक रोटी खा करके यूनिवर्सिटी चली आई और वहाँ ये सोचने लगी कि वास्तव में शहर की जीवन शैली और गाँव की जीवन शैली में कितना अंतर है, यह वो विचार करने लगी। यहाँ पे एक बात और समझ में आया आई है कि लक्ष लक्ष्मी अरे भक्ति जो है वह अपनी ही बात मनवाने के लिए हठी रहती थी और दूसरी बात ये कि ग्रामीण जीवन शैली बहुत सरल होती है। अगला शेष अगले वीडियो में।